नमस्कार, Pal Pal में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं नीरज चुग आज के मुख्य समाचार के साथ। भारत में कोरोना वायरस मरीजों की संख्या हुई 70 लाख से अधिक, वह मृतकों का आंकड़ा एक लाख सात हजार से अधिक। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को जान से मारने की धमकियों के बाद कैबिनेट ने उनकी सुरक्षा व्यवस्था और पुख्ता करने का निर्णय लिया। आरबीआई ने बदले fund transfer service RTGS loan की दरें कम नहीं होंगी, रेपो रेट में बदलाव नहीं। जीडीपी में 9.5 फीसदी गिरावट की आशंका। फरीदाबाद के एनआईटी स्थित फेयर डील के नाम से मारुति के शोरूम में भीषण आग। हांसी में जिस कारोबारी को कार में जिंदा जलाने का आरोप था वह जिंदा है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा कि नए विधेयक कृषि क्षेत्र में केंद्र सरकार का क्रांतिकारी कदम, वह कांग्रेस की राजनीति झूठ के सहारे चल रही है। हरियाणा कांग्रेस अध्यक्षा कुमारी शैलजा ने कहा कि प्रदेश की कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है और वहीं अपराधी लगातार कर रहे हैं तांडव। हरियाणा सरकार का निर्णय, प्रदेश के सभी जिलों में कोरोना वायरस मरीजों के निवास स्थानों पर नहीं लगेंगे पोस्टर में कोई अन्य चिन्ह। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा विश्व में भूख की जंग लड़ने वाले विश्व खाद्य कार्यक्रम को 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा। भारत को काले धन के विरुद्ध बड़ी जीत, स्विस बैंक में भारतीय नागरिकों व संस्थाओं के बारे में दी सूचना, बैंक खातों की दूसरी सूची केंद्र सरकार को मिली। तो जुड़े रहें Pal Pal के साथ, नई अपडेट्स लेकर कल फिर हम आपके सामने हाजिर होंगे। नमस्कार।